हेलो एवरीवन, आज डेट है 14 जनवरी और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम The Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज को प्रीलिम्स और मेंस के पर्सपेक्टिव से और अदर एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से डिस्कस करेंगे। तो चलो डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। देखो, सबसे पहले आज 14 जनवरी है और आज के दिन को हमारे इंडिया में अलग-अलग एरिया में, अलग-अलग स्टेट्स में अलग-अलग नाम से इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। स्पेशली जो मुख्य रूप से इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है वो मकर संक्रांति है। तमिलनाडु में आज के दिन को थाई पोंगल के नाम से, उत्तरायण के नाम से गुजरात में, लोहड़ी के नाम से पंजाब में, पौष संक्रांति के नाम से बंगाल में, सुग्गी हब्बा के नाम से कर्नाटका में, मकर चोला के नाम से उड़ीसा में, माघी संक्रांत के नाम से महाराष्ट्र व हरियाणा में, माघ भोगली बिहू के नाम से असम में और सिसुर संक्रांत के नाम से कश्मीर में सेलिब्रेट किया जाता है। तो देखो, सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि क्यों सेलिब्रेट किया जाता है। सबसे मुख्य कारण ये माना जाता है कि 14 जनवरी से पहले जो सूर्य है वो वो मकर रेखा के ऊपर चमक रहा होता है और आज से आज से सूर्य दक्षिणायन से उत्तरायण हो जाता है, मतलब मकर रेखा से विषुवत रेखा की तरफ या कर्क रेखा की तरफ उसका जो मूवमेंट है वो स्टार्ट हो जाता है। उत्तरी गोलार्ध में जहां पर हमारा इंडिया एस्टेब्लिश है, उस उत्तरी गोलार्ध में अब से जो सर्दियां गिर रही थी वो कम हो जाती हैं, दिन जो है उनकी लेंथ बढ़ जाएगी और गर्मियां गिरना स्टार्ट हो जाएंगी। इसलिए बोला जाता है इसको मकर संक्रांति के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। एकमात्र ऐसा त्यौहार है हमारे इंडिया में जो किसके आधार पर, सन की मूवमेंट के आधार पर सेलिब्रेट किया जाता है। इसकी डेट लगभग फिक्स होती है 14 जनवरी। और अदर जो हमारे यहाँ पर फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जाते हैं इंडिया में, वो सेलिब्रेट किए जाते हैं हमारे हिंदू कैलेंडर के हिसाब से, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारी न्यूज़ है वो फार्मर प्रोटेस्ट को लेकर के है। देखो, फार्मर्स रेगुलर प्रोटेस्ट कर रहे हैं और जो 8 जनवरी को लास्ट में सेंट्रल गवर्नमेंट और फार्मर्स के बीच में जब मीटिंग हुई थी तो सुप्रीम कोर्ट को सेंट्रल गवर्नमेंट ने रेफरेंस दिया था कि अब सुप्रीम कोर्ट जो भी फैसला करेगा उसके उसके ऊपर हम काम करेंगे, उसको हम फॉलो करेंगे। लेकिन जो फार्मर्स हैं उन्होंने मना कर दिया है कि सुप्रीम कोर्ट जो भी कमेटी बनाएगा हम उसकी जो भी प्रोसीजिंग होगी उसमें हम उसके सामने उपस्थित नहीं होएंगे। क्यों, कारण क्या है? देखो, सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि 4 लोगों की कमेटी बनाई जाएगी, 4 लोगों की एक कमेटी होगी, वो डिसाइड करेगी कि ये फार्मर्स लो, फार्मर्स के बीच में और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में किस तरीके से बात को बनाई जाए। लेकिन जो उन 4 कमेटी के उन 4 मेंबर्स का जो नाम प्रेजेंट किया गया उसमें ज़्यादातर लोग तो फार्म लॉज के पक्ष में थे, मतलब वो तो उसके प्रॉफिट गिना रहे हैं, तो फिर वो कैसे फार्मर्स के फार्मर्स के साथ में न्याय कर सकते हैं, ऐसा फार्मर्स बोल रहे हैं। दूसरा जो इसमें बताया गया है कि देखो, सुप्रीम कोर्ट का काम होता है किसी भी पॉलिसी का एग्जामिन करना, ना कि काम होता है मीडिएटर बनना। और यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट काम कर रहा है मीडिएटर बनने का। तो अभी तक जो कमेटी बनाई जा रही थी उसके लिए भी कोई फैसला नहीं हो पाया है, उसके लिए कोई क्लैरिटी नहीं आई है।
नेक्स्ट जो हमारी न्यूज़ है वो देखो, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक बहुत ही अच्छा फैसला दिया है। उन्होंने ये बोला है कि स्पेशल मैरिज एक्ट के अंडर अगर कोई शादी करता है तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बोला है कि कोई भी ऐसा प्रोविजन नहीं है कि पब्लिकेशन ऑफ नोटिस, जो जो नोटिस पब्लिश किया जाता है वो मैंडेटरी हो। अगर व्यक्ति चाहते हैं, जिन्होंने शादी की है वो चाहते हैं कि उनकी शादी के लिए जो भी पब्लिक नोटिस जारी किया जाए वो हो तो हो सकता है, लेकिन मतलब जो रजिस्ट्रार है उसकी तरफ से कोई भी पब्लिक नोटिस जारी नहीं होना चाहिए। इससे क्या होता है, जो भी उनकी प्राइवेसी होती है, जो भी उनकी फंडामेंटल राइट्स है, उनका ब्रीच होता है, उनका वायलेशन होता है। नेक्स्ट न्यूज जो है वो अफगानिस्तान को लेकर के है। देखो दो हज़ार अठारह से 2018 से जो अफगानिस्तान है उन्होंने यहाँ पर हमारे इंडिया में कोई भी फुल रैंक अपना एम्बेसडर नियुक्त नहीं किया है। 2018 में जो उनके एम्बेसडर थे सईदा अब्दाली, उन्होंने रिजाइन कर दिया था। ऐसा माना जा रहा था कि वो इलेक्शन में खड़े होने वाले हैं, इसी को लेकर के उन्होंने रिजाइन कर दिया और उसके बाद में अभी तक कोई भी परमानेंट यहाँ पर फुल रैंक एम्बेसडर को नियुक्त नहीं किया गया है। इसके लिए अफगानिस्तान और इंडिया के बीच में बात चल रही है। हमारे जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं अजीत डोभाल जी, उनकी भी बात हुई है अफगान के प्रेसिडेंट अफर अशरफ गनी से, और टॉप अफगान जो पीस नेगोशिएटर हैं अब्दुल्ला अब्दुल्ला काबुल में, उनके साथ में इन सारे पॉइंट्स पर बात हुई है। देखो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अजीत डोभाल जी हैं इस समय, नवंबर 1999 में ये पोस्ट जनरेट हुई थी, उससे पहले भी पोस्ट थी लेकिन स्पेशल ये नाम 1999 में इसको दिया गया था। ये जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं ये क्या करते हैं, जो भी हमारे इंटेलिजेंस पॉइंट है जैसे रो हो गया, आईबी हो गया, एनटीआरओ हो गया, एमआई हो गया, डीआईए, एनआईए, ये जो भी हमारे इंटेलिजेंस पॉइंट है इनसे जो भी रिपोर्ट आती है उनको कोऑर्डिनेट करते हैं और पीएम को पीएम को वो रिपोर्ट देने से पहले उनमें जो भी कोऑर्डिनेशन होता है वो खुद बिठाते हैं और फिर पीएम को वो रिपोर्ट प्रेजेंट करते हैं। देखो नेक्स्ट जो हमारी न्यूज़ है वो देखो केरला से लेकर के है। केरला में लाइफ एक प्रोजेक्ट चला था, एक सेकेंड, केरला में लाइफ प्रोजेक्ट चला था, उस प्रोजेक्ट को लेकर के उस प्रोजेक्ट में सीबीआई ने इंटरवेन किया है। केरला गवर्नमेंट ने जो स्टेट कोर्ट है उन्होंने रिजेक्ट कर दी थी उनकी प्ली को। अब देखो केरला ने सुप्रीम कोर्ट में अब अपनी जो अपील है उसको फाइल किया है। लाइफ मिशन चल रहा था वहाँ पे एक ला, ये लाइफ मिशन किसके लिए, हाउसिंग प्रोजेक्ट था और इसमें ये उनके ऊपर आरोप लगे हैं केरला गवर्नमेंट के ऊपर कि इसमें क्या किया गया था, इसमें भ्रष्टाचार फैला था, पैसे की धांधली की गई थी। तो इसमें जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है ना इस न्यूज में, वो है एक तो सीबीआई और एक कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया मतलब कैग। दो टर्म्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो पहले हम देख लेते हैं सीबीआई। देखो जब हमारा सेकंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था तो, तो हमारे इंडिया में जो भी वॉर में सप्लाई की जा रही थी, उस सप्लाई को देखने के लिए कि वहां पर कोई ब्राइबरी, कोई भी घूस, कोई भी करप्शन तो नहीं हो रहा है, उसकी जांच के लिए ये सीबीआई जो पोस्ट है उसको डिक्लेयर किया गया था, मतलब बनाया गया था। भारत के पार्टीशन से पहले लाहौर में इसका हेडक्वार्टर था, लेकिन जैसे ही पार्टीशन होता है वो लाहौर वाला हेडक्वार्टर कौन ले लेता है, पाकिस्तान ले लेता है। और 1946 में Delhi special police establishment act 1946 के अंडर आ जाता है फिर सीबीआई, और ये ministry of personnel public grievance and pension के अंडर आता है सीबीआई जो है। दूसरा जो है वो कैग है। कैग, इसमें इस न्यूज में कैग आया है, controller general of controller and auditor general of India. देखो ये controller and auditor general of India होता है, ये आर्टिकल 148 के अंदर इसका मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में इसका वर्णन किया गया है। वर्तमान समय में जी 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 सी मुर्मू हमारे कैग हैं और इनकी जो टर्म लेंथ होती है ना, मतलब कितने समय तक ये अपनी पोस्ट पर रह सकेंगे, तो छः साल या फिर पैंसठ साल, इनमें से जो भी, या तो उनको जॉब करते हुए छः साल हो जाएंगे या फिर उनकी एज पैंसठ साल, इनमें से जो भी पहले होगा उसी के आधार पर उनको रिटायरमेंट दे दिया जाएगा। नेक्स्ट जो हमारी न्यूज़ है वो केरला से रिलेटेड ही है। सबरीमाला जो यहाँ टेम्पल है वहाँ पर मकर विलक्कू एक फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है मकर संक्रांति वाले दिन, उसके लिए सारी तैयारियां हो चुकी हैं। तो हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है सबरीमाला जो टेम्पल है। देखो ये जो सबरीमाला टेम्पल है इसमें पूरे वर्ल्ड में अगर मक्का मदीना की बात छोड़ दी जाए तो इंडिया में सबसे ज़्यादा जो मतलब विजिटर्स हैं, सबसे ज़्यादा जो श्रद्धालु हैं वो यहाँ पर आते हैं। ये जो सबरीमाला टेम्पल है वो पेरियार टाइगर रिजर्व में, केरला में जो पेरियार टाइगर रिजर्व है उसमें एस्टेब्लिश है। और श्री अयप्पा, जिनके हिंदू रिलीजन के अनुसार, हिंदू धर्म के अनुसार जिनका नाम है धर्मशास्ता, और इनको भगवान शिव और मोहिनी का पुत्र माना जाता है, उनका मंदिर है ये सबरीमाला जो मंदिर है। नेक्स्ट जो हमारी न्यूज़ है वो वैक्सीन को लेकर के है। हमारे इंडिया में दो वैक्सीन को अप्रूवल मिल गया है। सबसे पहले जो वैक्सीन है उनको कोविशील्ड को खरीदा गया है, बहुत सारी 110 मिलियन डोज खरीद ली गई हैं Covishield Serum Institute of India से गवर्नमेंट ने 200 रुपये पर डोज के हिसाब से। और भारत बायोटेक के साथ भी बात चल रही है। अब स्पेशल जो इंडिया में 4 डिपो हमारे यहाँ पर बनाए गए हैं वहाँ पर भेजा जा रहा है सबसे पहले इन वैक्सीन को, और उसके बाद में जो स्टेट में जो सेंटर बनाए गए हैं वहाँ पर इनको भेजा जाएगा। नेक्स्ट जो न्यूज है वो आंगनवाड़ी को लेकर के है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि अब तक देखो आंगनवाड़ी बिल्कुल बंद थी, अब सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि अगर कंटेनमेंट जोन के बाहर हैं तो आंगनवाड़ी को खोला जा सकता है। 31 जनवरी तक गाइडलाइंस दे रखी थी कि 31 जनवरी से पहले नहीं खोला जाएगा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया है कि अगर कोई भी जो मतलब जो भी आंगनवाड़ी कंटेनमेंट जोन से बाहर है ना, उनको खोला जा सकता है। नेक्स्ट जो न्यूज है वो न्यू पार्लियामेंट, जो हमारा विस्टा प्रोजेक्ट है उसको लेकर के है। देखो स्टार्टिंग में जब विस्टा प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ था तो उसके ऊपर बहुत सारी रोक लगा दी गई थी। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑर्डर दिया कि आप स्टार्ट कर सकते हो, सिर्फ आपको जो हमारी हेरिटेज कमेटी होती है ना उससे अप्रूवल लेना पड़ेगा। अब हमारी हेरिटेज कमेटी ने भी अप्रूवल दे दिया है। अब ये बोला जा रहा है कि जो न्यू पार्लियामेंट का वर्क है वो आज से स्टार्ट हो सकता है। बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ रहे थे, लोगों ने एनवायरनमेंट क्लियरेंस को लेकर के आरोप लगा दिए थे और फिर सुप्रीम कोर्ट में जब सुनवाई हुई तो सुप्रीम कोर्ट ने अप्रूवल दे दिया कि जो भी हो रहा है वो एक डेवलपमेंट के लिए हो रहा है। और जब जब गवर्नमेंट कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट करती है, इस पे आरोप लगाए गए थे कि देखो कोविड नाइन्टीन की वजह से इकोनॉमी काफ़ी खतरे में है और बहुत सारा पैसा यहाँ इन्वेस्ट किया जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला था कि अगर गवर्नमेंट कोई डेवलपमेंट प्रोजेक्ट करती है ना तो उसमें सुप्रीम कोर्ट कोई बाधा नहीं कर सकता। सुप्रीम कोर्ट का काम गवर्नमेंट को ये सलाह देना नहीं है कि आप ये यहाँ पर पैसे लगाओ, यहाँ पर पैसे मत लगाओ। तो ये हमारा आज का डिस्कशन था, इसमें हमने कई इंपॉर्टेंट न्यूज़ को डिस्कस किया। Okay, thank you.